सब्सक्राइब कर दो हमारे ड्यूप चैनल जीपी एडवाइस और दबा दो इस बैल एकन को लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए अगर आप मेरे को कमेंट करके यह बता हूँ कि आपकी हिंदी की प्रिपेशन कंप्लीट हो गई है नहीं हुई और साथ मेरे को कमेंट करके यह भी बताना कि आपने अब तक कितने सेंपल पेपर सॉल्व कर लिए और अगर आप में से कोई ऐसा स्टुएंट इसने अभी तक एक भी सेंपल पेपर सॉल्व नहीं है तो मैं उसको रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज एक सेंपल पेपर कम से कम सॉल्व करके जरूर जाना कल के बोर्ट एक्जाम में तो आप का हिंदी बोर्ट एक्जाम कलका वह सिंपल आएगा 15 इंग्लीका इंग्लीज कारिव एक्जाम में आज उससी तर fluorescent कि जो हमीजों रहिक हो का यछी नहींुनर खयाँ होगा इंगलींश को रच्वेस्ट कर् sağ है the health coaching की तो तो अगर हिंदी का पेपर सिंपल है जा हाड है आएगा लेंथी यह पुरा कंफाम है कि लेंथ यह पर इसलिए अपनी तो हिंदी की डाइटिंग स्पीड है वह थोड़ी तेज रखना इसलिए मैं आपको अभी कहा रहा हूं कि एक सेंपर पर कम से कम स्वाल करके ज़रूर जा इसलिए अगर आप पोश्चा में करो या फिक कोई भी चीज करो उसके अंदर आप ब्लैक में का यूज मत करना पैंसल का यूज कर सकते हो बाकि गाइज टैंसम फिडियो कर जाना कल के एक्जाम काफी सिंपल होगा और मिरे को आप सभी से बहुत उमीद है कि आप सभी तेज करना और टाइम मेंजमेंट प्रॉपरली करना जिससे आपका पूरा पेपर टाइम पे ही कंप्रीट हो जाए और लेखक के नाम याद करना बिल्कूर मत बूलना पोएम हो गए उनके लेखक के नाम हो गए उनका जीवन परिज्य हो गया यह छोटी-छोटी चीज़े ज़रूर याद करके जाना और अगर आप में इसको ऐसा स्ट्रेंड जिसके अपते हिंदी की प्रिपेशन नहीं हुई है तो वह मुसे एक और कॉंटक कर लें मैंने स्कीन पर में कॉंटक नमर दिये वह मुसे एक और कॉंटक कर लें उसको मैं थोड़ी बहुत टिप दे तो दोस्तों अपने फिल में लेगे नेक्स वीडियो में तब तक आप सभी को आपके कल के बोड एक्जाम के लिए बैस्ट्रप तक